अभी दो मिनट है मेरे। मामला ऐसा है कि हमारे पास निन्यानवे लाख, करीब एक करोड़ 18 प्लस की पॉपुलेशन है, जो हेरिडिटरी स्टेट सब्जेक्ट्स है। वो कोई बाहर से आए हुए नहीं है, वो पुश्तैनी बाशिंदे हैं यहाँ के, जम्मू कश्मीर के। और जो रजिस्टर्ड हैं वो सिर्फ 76 लाख है। ये जो डिफरेंस 22 लाख का है, इसी पर हमारे बीजेपी के साथी दौड़ धूप कोशिश कर रहे हैं। क्यों कर रहे हैं? क्योंकि कश्मीर की पॉलिसी, माफ करेंगे वो मुझे, जो प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी की क़यादत में 5 अगस्त 2019 को जो डिजास्टर उनने अपने हाथ में लिया, 370 और 35 ए को एब्रोगेट करने के जो उन्होंने इकदामात उठाए, वो एक डिजास्टर था। और आज वो दोबारा एक कोशिश इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया के थ्रू कर रहे हैं कि अब आप अगर यहाँ पे कोई बंदा तीन या चार महीने के लिए भी आता है, उसको भी कोशिश कीजिए आप उसको रजिस्टर करने यहाँ पे as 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 a voter. So हमको ये पूछना है इनसे, जम्मू कश्मीर के, कश्मीर से लाखों की तादाद में हमारे स्टूडेंट्स, बिजनेस कम्युनिटी जो आज से नहीं सदियों से पूरे हिंदुस्तान में फैली हुई है, क्या वो कहीं पर रजिस्टर हैं as voters for the assembly constituencies? No. एक आदमी सिर्फ एक जगह पर रजिस्टर हो सकता है as a voter for the assembly constituency. Parliament के लिए एक अपना अलग मामला है, that's not an issue. दूसरा जो तज़ब्ज़ुब यहां पे लोगों में डाला गया है कि आर्म्ड फोर्सेस भी इसमें शामिल किए जा रहे हैं, that can not be done because we are under the disturbed area act, we are under AFSPA, this is not a peace zone. और दूसरी बात, armed forces can not be registered as a as a voter in the assembly constituency, क्योंकि उनका अपना एक सिस्टम है जो आज भी राइज है पूरे हिंदुस्तान में। उनके लिए सर्विस वोटर्स के तहत उनको रजिस्टर किया जाता है और वो लोग अपनी नेटिव असेंबली सेगमेंट के लिए उनको अगर वोट डालना होता है, उनका वोट अवेल करते हैं वो facility through an electronically transfer postal ballot. So मेरे जम्मू कश्मीर के बाशिंदे, मेरे कश्मीरी भाई, प्लीज़ इस चीज़ को अपने दिमाग से बाहर निकालें कि, कि कोई आर्म्ड फोर्सेस भी इसमें इसमें शामिल किए जा सकते हैं, that is not possible. और ये एक्सरसाइज बीजेपी ने इसलिए की क्योंकि उनकी जो यहाँ की कश्मीर पॉलिसी है that has failed miserably. और जो इंटेलिजेंस रिपोर्ट्स या बाकी रिपोर्ट्स उनको जो हमको आ, बावर किया गया है कुछ ज़राइयों के तहत कि जो उनको रिपोर्ट्स मिली हैं एट the highest level, वो रिपोर्ट ये है कि that you are losing elections in Jammu as well as in Kashmir Valley, और हो सकता है बीजेपी का यहाँ पर राउट हो, R O U T rout. उसके लिए ये कोशिश की जा रही है कि ज़रा किसी तरीके से देखिए, हम ये वोटर्स तो नहीं यहाँ पर ला सकते हैं इस तरह। और मैं मैं इनसे ये भी पूछना चाह रहा हूँ, अगर ये चीज़ सही है तो जो ये यहाँ पे जो टेम्परेरी रेजिडेंट है जिसको आप वोटिंग का हक दे रहे हैं, उसका मतलब ये भी होता है कि वो अपने आप को बहैसियत कैंडिडेट भी खड़ा कर सकता है, किसी भी सियासी पार्टी में वो आ सकता है या एक इंडिपेंडेंट कैंडिडेट बन सकता है। सो आज जम्मू के मेरे भाई हमसे ज़्यादा आज परेशान हो गए। आज आज सबको एक चीज़ मैं बताना चाहता हूँ, आज हर एक फ़र्द बशर को, चाहे वो हिंदू है, मुसलमान है, सिख है, ईसाई है, कश्मीरी पंडित है, लद्दाख का हमारा बाशिंदा है, आज सबको पता चल गया कि 370 और 35 ए का क्या वैल्यू था। This was the value of 35 A and 370। ये कश्मीर सेंट्रिक नहीं था, ये मुसलमान सेंट्रिक नहीं था, ये हर किसी बाशिंदे के लिए था। उसकी नौकरी के लिए सिक्योरिटी थी, उसकी जॉब के लिए सिक्योरिटी थी, उसके जायदाद के लिए सिक्योरिटी थी और उसके वोटिंग राइट के लिए सिक्योरिटी थी। सो, इस एक्सरसाइज को जो आप ये एक्सरसाइज कर रहे हैं Election Commission of India through the BJP, I think you are wasting your time. और आप एक चीज़ और कर रहे हैं, आपको आज मेरा कश्मीरी पंडित भाई कह रहा है कि that you have failed to protect me. मैं आज आपकी चैनल्स के थ्रू बिहार के चीफ मिनिस्टर श्री नीतीश कुमार को, तेजस्वी यादव को, उनको मैं ये बावर करवाना चाहता हूं कि यहां पे हमारे जो लेबर फोर्स है, मैक्सिमम लेबर फोर्स बिहार का है, प्लीज वॉच आउट, उनको आप टारगेट बनाया जा रहा है। ऐसे ये जो कानून करने की कोशिश कर रहे हैं, उनको टारगेट बनाने की कोशिश की जाएगी, उस पर ध्यान दें और मरकजी सतह पर यह मामला उठाएं कि यह क्या मामला है। ये आप वोटर्स लिस्ट को एनलिस्ट, आप वोटर्स को एनलिस्ट कराना चाह रहे हैं।